हाई फ्रेंड्स माई आपका दोस्त राजीव रैन्जन कुमार आप देख रहे हैं टेक वोल्ड चैनेल आज दोस्तो माई एक चाइनिज मल्टीमीटर का रिविव करूंगा और बताऊंगा कि इसे कैसे चलाते हैं ये देखिए डिश्टाल मल्टीमीटर यूनिटी ये देखि इसका डाइग्राम और डाटा पूरा ओप्रेटिंग सिस्टेम यहां समझाया हुआ है दोस्तो आएए इसको ओपेन करते हैं ये देखिए खोल दिया मैंने इसे और यहां देखिए डिसी बोल्ट मापता है एडप्टर बैटरी जो कुछ भी हो डिसी बोल्ट उसे यहीं से गयत होगा एसी बोल्ट डिसी एंपियर एच एफ ए ट्रैंजिस्टर का पूल रिटिन आपते हैं इससे दोस्तों यह ओम रजिस्टेंस का परत्रोद यह देखिए बजर मोल डायोड का सेंबूल है दोस्तों यह इसका लिट बायर है छोटा है हलाके अच्छा है यह देखिए इसका क्लोज रूप येलो कॉलर में बहुत यह स्मुथ चलने वाला है मल्टी मीटर है दोस्तों नए सिखने वाले लोगों के लिए यह एक अच्छा उपहार है यह देखिए दोस्तों partial 3rd आई है नोस यह आयो हम इसका यह देखिए common पीन है यहां लगायेंगे लिखा हुआ हैं और देखिएँ वोल्ट ओम- µ यहां लिखा हुआ है इसको इहां लगाएंगे अब ऑन करके देख्दे यह देखिए DC वोल्ट का सिंबूल है यह DC वोल्ट यहां से नाप सकते हैं यह एक अड़ैप्टर 12 वोल्ट का हम इसका फोल्टेज नापेंगे और पता करेंगे कितना बता रहा है देखिए दोस्तों ये धियान से देखिए अडेप्टर के आउटपूड ये पुजेटिव है प्लस लिखा हुआ है और इस साइड ये देखिए निगेटिव तेरो दसमलो साथ एक साथ चार साथ तीन लगबक साड़े तेरो व लिखा ये देखिए तेरो पॉंट 6,78 है यहां भी दिखा रहा है और यह 1000 वोल्ट इसी मापने वोला रैंक है यहां भी तेरा दिखा रहा है थोड़ा ये देखिए एसी वोल्ट है 1802 तरती अब आब ये रेजिस्टेंस 15 ओंस की रेजिस्टेंस है प्लस मैनस 5 परशन इसका नापते हैं दो सोव में ये देखिए 15.8, 15.7 एक दो में दौर दर चले यगा यह 26 होम्स इसे 27 उंस में करके नापयेंगे यह देखिए दोस्तों और 60 ohms दिखा रहा है यह 200 ohms में मीटर सेट करेंगे और 60 ohms यह दिखा रहा है यह देखिए 100 के है लेकिन 95.5, 95.5, 95.5 दिखा रहा है कुछ points इदर गर चलेंगे दोस्तों थोड़ा बहुत चलता है यह 22 ohms का resistance है इसे भी 200 ohms में करके सेट करेंगे और देखेंगे इसका कितना आता है यह देखिए 25.6, 95.5 मतलब यह 22 ohms और 25 ohms आ रहा है थोड़ा बहुत इदर गर चलेगा कोई बात नहीं अब भाजे एक LED बॉल्ब टेस्टिंग करते है इसका resistance जानेंगे दोस्तों वहीं 200 ohms में देखिए चलाया तो यह जल गया LED तो ठीक है मगर इसका परतिरोध नहीं बता रहा है इसका मतलब है कि बहुत कम परतिरोध और कम भॉल्ट वाला यह LED है अब यह बजर मूट पर कर दिये अब इसको हम चेक करेंगे दोस्तों चेक करने के बाद देखते हैं LED क्या पठें कि दोस्तों यह ब्रेज रेक्टी फायर छाओ सो छोई है यानि छे एंपियर के लोट लेगा एक हाजार बोल्ट तक चलेगा यह देखिए कॉमन निगेटिव यह चारसो तिरान बेंस आ रहा है कि यहां चारसो पैशात्तर ओम्स कि यहां देखिए चारसो चानबे ओम्स कि यह बजर मोट पर हैं अभी अब देखिए ट्रैंजिस्टर की पॉल रिटी एंच फिन आपते हैं यहां से यह देखिए क्लेक्टर पुइंट नहीं यह कि दोस्तों यह लेक्टर यहां लगेगा बेस क्लेक्टर इमिटर लिखा हुआ है यह बेस है यह बेस पीन जो है यहां लगेगा दोस्तों देखिए यह लिखा हुआ है यह पहले इसका जो लिखा हुआ है इससे हम पता कर लेंगे इसके नंबर से कि पन पी है कि यह बेस इम से क्या होंगे फिर मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हैं जय हैं दोस्तों